निक्की तुमको बोला गया है, उसे पर तुम ज़्यादा ध्यान मत दो। तभी सूरज आते हैं और अभिजीत से कहते हैं, आपको क्या लगता है, अभी कौन एलिमिनेट होगा? अब यहाँ पर निक्की अभिजीत से कहती है, जब बिग बॉस ने हमें दोनों की जोड़ी बनाई थी, तब मेरा गेम बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया था, लेकिन उसके बाद से भी घर वालों ने मिलकर जिस तरह से मुझे टारगेट किया, उसकी वजह से सभी घर वालों ने मेरी अगेंस्ट हो गए थे। जहाँ अभिजीत ने कहा, तुम तुम्हें पता है, बॉटम दो के अंदर तुम भी थी, तो अब बाकी बचे हुए जितने भी घर वाले हैं, घर में गेस्ट आते हैं, जिसके बाद सभी सदस्य हॉल में आकर डांस करने लग जाते हैं। वहीं निक्की इमोशनल हो जाती है। तभी जानवी सूरज से कहती है, फैमिली वीक में निक्की ने कोई भी मुद्दा नहीं बनाया, इसका मतलब तो यही हुआ कि हमेशा निक्की प्लान बनती है और फिर घर में लोगों को टारगेट करती है। तभी सूरज जानवी से कहते हैं, निक्की के बारे में मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है, आपको जो बोलना है वह निक्की को बोलो। अब यहाँ पर निक्की जानवी की बात सुन लेती है और गुस्सा हो जाती है, जिसके बाद निक्की अभिजीत से कहती है, जानवी को मुझे इतनी प्रॉब्लम क्यों होती है? हमेशा घर में जानवी को सिर्फ निक्की ही दिखाई देती है। जब एलिमिनेशन हुआ था तो उसके अगले दिन ही जानवी ने मेरे अगेंस्ट सभी घर वालों की टीम बनाने की कोशिश की थी, क्योंकि जानवी को भी पता है कि घर में कोई भी अकेला मेरे अगेंस्ट मुद्दा नहीं बन सकता है। अब यहाँ पर अभिजीत निक्की से कहते हैं, घर में जैसे जैसे लोग कम होते जाएँगे, घर की ड्यूटी बदलती जाएगी, जिसकी वजह से घर में सदस्यों को ड्यूटी करने में प्रॉब्लम होगी, तो फिर मुद्दे घर में बनेंगे, इसीलिए जो कुछ भी उनमें से तुम्हें क्या लगता है कौन बॉटम दो में होगा? तभी अनाउंसमेंट होती है, जिसके बाद बिग बॉस से भी नॉमिनेटेड सदस्यों को गार्डन एरिया में बुलाते हैं। अब यहाँ पर निक्की अभिजीत से कहती है, आज तक बहुत ज्यादा डर लग रहा है, अभी तो फैमिली वीक में सभी के घर वाले आए थे, पता नहीं कभी भी कुछ भी हो सकता है। घर में किसी को भी पता नहीं है कि किसका गेम स्ट्रांग है और किसका गेम अब वीक है। अब सभी का क्या कहना है इसके बारे में comment में ज़रूर बताइए।